हे गाइस, देखो आज हम डिस्कस करेंगे LIC के मल्टी बैगर स्टॉक्स के बारे में। LIC के पोर्टफोलियो में एक ऐसा स्टॉक है जो लगभग छः हज़ार रुपये के आसपास गया था वो स्टॉक, सही है, छः हज़ार रुपये के आसपास। और लगभग मैं आपको बता दूं, आज से दस साल पहले या पंद्रह साल पहले केवल इसी स्टॉक्स के बारे में डिस्कस किया जाता था। मतलब बाज़ार में हर दिन केवल इसी स्टॉक्स के बारे में डिस्कस किया जाता था। लगभग आज के रेट में ये स्टॉक बहुत बहुत नीचे देखने को मिल रहा है। और आज के रेट में जिस तरीके से फिर ये भागना स्टार्ट कर रहा है लगभग बीस बीस परसेंट के हिसाब से, कभी तो लगभग पाँच या दस परसेंट के हिसाब से, तो क्या ये अगला Trident बन सकता है? मतलब एक अच्छा खासा स्टॉक बन सकता है। अगर ये वापस अपने रियल लेवल पर जाने की कोशिश करेगा तो बहुत बड़ा स्टॉक्स बन सकता है। लगभग तीस पैंतीस हज़ार परसेंट का रिटर्न देने वाला ये स्टॉक था, तीस से चालीस हज़ार परसेंट का। तो देखो LIC का फेवरेट है, हम लोगों का फेवरेट नहीं है, LIC का फेवरेट है। LIC का मतलब लाइफ इंश्योरेंस आपको पता है। तो मैं आपको बता दूं, चाहे कितने भी स्टॉक हो, लेकिन अपने पोर्टफोलियो में आपको लिमिटेड स्टॉक ही रखने हैं, दस बीस ही रखने हैं, उससे ज़्यादा नहीं रखने हैं, याद रखिएगा। और जो बिजनेस आपको समझ में आता है उसमें निवेश कीजिए, वरना छोड़ दीजिए आप, क्योंकि जो समझ में नहीं आता है उसमें पैसा लगाने से कोई फ़ायदा होगा ही नहीं है आपको। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो लगभग यहाँ पर आपको देखने को मिला पचास रुपये के आसपास, फिफ्टी फोर रुपीज़ के आसपास ये स्टॉक है। आज के रेट में दस रुपये की तेज़ी देखने को मिली, मतलब फोर्टी रुपीज़ के आसपास था। और लगभग यहाँ पर देख सकते हैं बीस परसेंट का सर्किट, मतलब काफ़ी बड़ा जंप देखने को मिला है कि नहीं, बहुत बड़ा जंप देखने को मिला। और कंपनी का आज के रेट में अगर देखो तो लोगों ने खरीदने की कोशिश किया, बेचने वाले नहीं है यहाँ पर, बेचने वाले शायद कम ही है, देख सकते हो सभी लोग खरीदने वाले ही हैं यहाँ पर। बेचने वाले लोग कोई खरीद मतलब बेचने के लिए तैयार नहीं था, सभी लोगों को अच्छा लगा तो सभी लोगों ने उठाने की कोशिश की। और जो डिलीवरी उठाई गई है वो लगभग फोर्टी एट परसेंट के आसपास है। फोर्टी एट परसेंट मतलब एक काफ़ी अच्छा डिलीवरी होता है ना फिर, है कि नहीं, मतलब फिफ्टी परसेंट लोग उठा रहे हैं। एन एस सी में ये स्टॉक है, N S C B S E में अगर कोई कंपनी है तो बहुत अच्छी चीज़ होती है जो कि एन एस सी में होता है। यहाँ तो कंपनी के पास देखोगे तो प्रमोटर्स के पास कितनी हिस्सेदारी है यहाँ लगभग देख सकते हैं फोर्टी सिक्स परसेंट के आसपास है। अब फोर्टी सिक्स परसेंट में से यहाँ पर फॉरेन वालों के पास भी है, कुछ है, कुछ ही माल है, ज़्यादा नहीं, जीरो पॉइंट जीरो नाइन के आसपास है। डोमेस्टिक में आता है केवल LIC, यहाँ पर देख सकते हो वन पॉइंट एट सेवन के आसपास है। अगर डोमेस्टिक में अगर आप जाते हो तो one seven, one point seven one percent के आसपास यहाँ देख सकते हो LIC ऑफ इंडिया के पास आपको देखने को मिल रहा है। मतलब LIC के पोर्टफोलियो में ये स्टॉक आपको देखने को मिल जाएगा, है कि नहीं। हालांकि यहाँ पर जो कुछ शेयर ऐसे हैं जो लगभग आपको प्लेज देखने को मिल जाएंगे, प्लेज भी हैं, क्योंकि कंपनी आपको पता है बहुत ऊपर लेवल से गिर चुकी है इस वजह से। बाकी सभी यहाँ पर पब्लिक के पास है फिफ्टी टू परसेंट के आसपास। तो लगभग देख सकते हैं ये स्टॉक ने सेवेंटी फोर थाउजेंड परसेंट का रिटर्न दिया था। मैंने आपको बोला था ना, लगभग आज से दस साल पहले केवल इसी स्टॉक्स के बारे में डिस्कस किया जाता था। नाइनटीन नाइनटी नाइन से लगभग टू थाउजेंड एट में, मतलब आप सोच सकते हो बहुत कम समय में, लगभग नौ दस सालों में इस कंपनी ने लगभग बहुत बड़ा रिटर्न दिया था, लाखों परसेंट का रिटर्न देने की कोशिश की थी। और सेम उसी तरीके से फिर ये स्टॉक गिरना भी स्टार्ट हो गया और आज के रेट में आप देख सकते हो किस लेवल पर आपको देखने को मिल रहा है। और ये LIC का मतलब फेवरेट पेनी स्टॉक्स आप बोल सकते हो, पेनी स्टॉक्स बोल सकते हैं, मल्टीबैगर बोल सकते हैं आप। कंपनी का नाम है Aban offshore limited. Oil drilling के लिए कंपनी काम करती है, जैसे O N G C, उस तरीके से लिए ये कंपनी काम करती है, है कि नहीं? तो मैं आपको बोलूँगा कि अभी ये कंपनी तो पूरी तरीके से लॉस मेकिंग है, मतलब ये कंपनी प्रॉफिट नहीं कर पा रही है अभी किसी भी तरीके से। थोड़ा डेट भी है, प्लेज भी है और थोड़ी कंपनी में मैं आपको बोलूँगा लॉस भी चल रहा है, लेकिन फिर भी अभी आजकल के डेट में अगर देखोगे तो लगभग आज के डेट में ट्वेंटी परसेंट का सर्किट देखने को मिला है। और फिर यहाँ पर देख सकते हो पिछले पाँच दिनों में तीस परसेंट के आसपास ये स्टॉक भाग रहा है। अभी इसका मतलब देखो कुछ ना कुछ इंटरनल इंटरनल इन्फॉर्मेशन होना चाहिए जो सभी को नहीं मिलते, जो लगभग आप सोच सकते हो रिटेल निवेशक हैं उनको नहीं मिलता, जो बड़े बड़े मतलब आप बोल सकते हो इन्वेस्टर हैं उनको मिल सकता है, है कि नहीं है, तो उनको पता होगा। लेकिन अभी देख सकते हो लगभग पाँच दिन के अंदर जो तीस परसेंट की तेज़ी देखने को मिली, इसकी वजह से ऐसा नहीं कि आपको खरीद लेना। हाँ, अगर आप खरीदना चाहते हो तो मैं आपको बोलूँगा अपने रिस्क पे खरीदे, क्योंकि पेनी स्टॉक्स है, कल के डेट में और गिर सकता है, या तो फिर कल के डेट में हो सकता है कि कुछ ऐसे बिना वैल्यूएशन वाले कंपनी भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देके निकल जाती है। तो बिना वैल्यूएशन वाले कंपनी पर अगर आप पैसा लगाना चाहते हो तो आप सोचो कि एक लक ही होगा, लक, क्योंकि हम बिना वैल्यूएशन देख के लगा रहे हैं ना, इस वजह से। और देखो एलआईसी ने इस कंपनी में क्यों पैसा लगाया, इसके पीछे का रीज़न भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। हालांकि ये जो कंपनी है लगभग अभी 54% के डिस्काउंट पे देखने को मिल रही है, 54% के डिस्काउंट में। हालांकि जब ये 87% के डिस्काउंट में देखने को मिला, ये जो नेगेटिव आपको देखने को मिला, ये जो लाइन है ना, ये फेयर वैल्यू है। देखो आपको बताता हूँ यहाँ पर मैं आपको, देखो ये, ये जो आपको बताया जा रहा है यहाँ पर देखो प्रीमियम और डिस्काउंट बताया जा रहा है। नीचे का मतलब डिस्काउंट है और ऊपर का मतलब प्रीमियम आपको देखने को मिल जाएगा। बहुत ईजी है, आप समझ जाओगे। मतलब जब भी जब ये स्टॉक नीचे गया था तो डिस्काउंट में देखने को मिला, जब ये स्टॉक ऊपर था, देखो जैसे ये ऊपर गया तो ये प्रीमियम हो गया। तो 87% के ये स्टॉक डिस्काउंट पे देखने को मिला था, तो एलआईसी ने स्टॉक्स में एंट्री लेने की कोशिश की और अभी ये स्टॉक लगभग 54% के डिस्काउंट में है। 54% का डिस्काउंट का मतलब एलआईसी ने थोड़ा तो बहुत जो है अब प्रॉफिट में आ चुका है उसका। अब हो सकता है कि अपने फेयर वैल्यू के ऊपर जाने की कोशिश करे, फेयर वैल्यू के ऊपर। और यहाँ पर आपको रिटर्न में भी बताया जा रहा Aban Offshore trading at a discount of, यहाँ पर देख सकते हैं fifty four percent, fifty four percent के डिस्काउंट और प्रीमियम, तो यहाँ पर आपको बताया गया डिस्काउंट पे। और देखो कंपनियों के बारे में आपको पता होना चाहिए, फंडामेंटल पता होना चाहिए, वैल्यूएशन पता होना चाहिए, आपको डेट के बारे में पता होना चाहिए, प्लेज के बारे में पता होना चाहिए, क्वालिटी के बारे में पता होना चाहिए, प्राइस मूवमेंट के बारे में। अगर ये सारी चीज़ों के बारे में अगर आप जान रहे हो और अगर आपको सही तरीके से पता है तो आप मतलब अंडर वैल्यू स्टॉक्स में पैसा बना सकते हो। अगर आप केवल यही देख रहे हो कि स्टॉक भाग रहा है और मैं खरीद लूँ, तो मैं आपको बोलूँगा जस्ट आप कॉपी करना चाहते हो किसी और को, तो हो सकता है कि वो प्रॉफिट बुक करके निकल जाए और हो सकता है कि आप उसमें फंसे रह जाओ। तो इस वजह से खुद ही देखो कंपनी का वैल्यूएशन क्या है, कहाँ क्या हो सकता है करके। पहले देखो कैश कंपनी के पास काफ़ी अच्छा था, लगभग 1300 करोड़ का था, फिर देख सकते हैं 1800 करोड़ के आसपास हो चुका है और अभी अगर देखो तो लगभग नेगेटिव में जा चुके हैं कंपनी का कैश फ्लो। कंपनी का इसी तरीके से रिटर्न ऑन इक्विटी भी गिर चुका है, लगभग ये return EPS earning per share भी देख सकते हो लगभग ये नेगेटिव में ही चल रहा है, लगभग three fifty forty five rupees के आसपास। और उसके बाद इसका जो रेवेन्यू है, रेवेन्यू अगर देखोगे तो नेट प्रॉफिट में तो लॉस है ही, रेवेन्यू भी देख सकते हैं साथ साथ वो रेवेन्यू तो पक्का गिरेगा, तो भाई लॉस तो नेट प्रॉफिट तो गिरेगा ही गिरेगा। पहले रेवेन्यू होता था 1700 करोड़, 754, और अभी जो देखने को मिला लगभग 965 करोड़ के आसपास। और उससे ज़्यादा तो भाई कंपनी के एक्सपेंसेस देखने को मिले, जिसकी वजह से कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस जो है डायरेक्ट मतलब नेगेटिव में चला जा रहा है यहाँ पर।
इसलिए बोल रहा हूँ, देखो भाई ये LIC का फेवरेट है, जरूरी नहीं है कि आपको भी खरीदना है। देखो वो उसका फेवरेट स्टॉक है, सही है। तो इस वजह से केवल ऐसे स्टॉक्स के ऊपर जानना है आपको, मतलब समझना है, सोचना है, समझना है। LIC ने भी इसमें करोड़ रुपए लगाए हैं, आराम से लगा के उसने छोड़ दिया। अगर LIC का पैसा ये डूब भी जाता तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि LIC कई बार, तो यहाँ पर देखोगे LIC बुक रिकॉर्ड यहाँ पर बताया जा रहा है ten thousand crore stock market से, यहाँ पर देख सकते हैं profit in April and June में बताया जा रहा है। तो ऐसा नहीं कि LIC मतलब आंख बंद करके कहीं पर भी पैसा लगा देता, भाई सोच समझ के पैसा लगाता है तब जाकर पैसा कमाता है। फिर यहाँ पर देखोगे तो LIC बुक रिकॉर्ड प्रॉफिट लगभग जो है thirty seven thousand crore from यहाँ पर देख सकते हैं शेयर सेल। तो शेयर बेच के इसने जो है काफ़ी अच्छा पैसा कमाया था, है कि नहीं है। तो ये क्या होता है ना कि मतलब इस इनका मतलब पोर्टफोलियो भी बड़े होते हैं और इनको पता होता है, देखो अगर ये छोटे छोटे स्टॉक्स पे भी पैसा लगाते हैं तो इनको पता होता है कि कौन कितना प्रॉफिट दे सकता है, कौन कितना लॉस दे सकता है। अगर कोई स्टॉक गिर गया तो भी LIC होल्ड करके रखता है, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, कुछ लोग बेच देते हैं। बेच देने से क्या होता है कि लॉस बुक हो जाता है और LIC जब प्रॉफिट में आता है तब जाके प्रॉफिट बुक करता है। तो टेन थाउजेंड करोड़ आप देख सकते हो, थर्टी सेवन थाउजेंड करोड़, जो कि मतलब पूरे हिस्ट्री का उठा के देख लो तो इतना LIC ने कभी पहले प्रॉफिट बुक किया ही नहीं था। अब धीरे धीरे जैसे जो है मतलब मार्केट बढ़ता जा रहा, थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट भी बुकिंग होता जा रहा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपने डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आप NSE, BSE, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो। कोई टेंशन की बात नहीं है। जो चार्जेस वगैरह हैं बहुत छोटे हैं भाई, डीमेट अकाउंट तो फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में जो हर जगह देखने को मिलता है। एंजल अब देखो एंजल वन बन चुका है, नंबर वन स्टॉक ब्रोकरेज बन चुका है। यहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हो बहुत ही आराम से।